नमस्कार, आप देख रहे हैं the true hunt for the people by the people. जब हम एजुकेशन की बात करते हैं तो एजुकेशन एक बेसिक नीड माना जाता है एक बच्चे से लेके बड़े इंसान की जिंदगी में। और साथ ही जैसा कि हम सब जानते हैं कि एजुकेशन एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है एक इंसान की जिंदगी में, क्योंकि उससे एक व्यक्ति की ability to understand the things बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। और यहां तक ही नहीं, अपनी समझने की शक्ति बढ़ने के बाद वो व्यक्ति दूसरों के इन्फ्लुएंस में नहीं आता और अपने लिए गए ज्ञान के जरिए से अपना दिमाग चीजों को समझने के लिए खुद लगाता है। तभी जब बच्चों को स्कूल भेजने के लिए प्रोत्साहन दिया जाता है ताकि वो एजुकेशन के जरिए से अच्छी नॉलेज लेकर अपने जिंदगी के गोल्स को पहचाने और अपनी नॉलेज के जरिए से अपने एम्बिशन को पूरा करें। ऐसे में अगर पूर्व से भी न्यूज़पेपर रिपोर्ट्स का आकलन किया जाए तो स्कूल जाने वाले बच्चों में ड्रॉप आउट्स कम देखा गया है, जिसके चलते यह अनुमान लगाया जा सकता है कि बच्चे और उनके माता-पिता आज एजुकेशन की कीमत को गंभीरता से समझ रहे हैं। इन सब के चलते हाल ही में खबरों के हवाले से यह खबर आ रही है कि mumbai की bmc की schools में नंबर ऑफ students की तादाद में अब तक का लोएस्ट ड्रॉप आउट देखा गया है पिछले 10 सालों के मुकाबले, जो कि अगर गवर्नमेंट schools के एंगल से देखा जाए तो बहुत ही बड़ी अचीवमेंट मानी जा रही है। अब ऐसे में स्कूल से स्टूडेंट का ड्रॉप आउट रेशो लो बताने का एक मुख्य कारण बताया जा रहा है, जिस पर bmc ऑफिशियल्स का यह कहना है कि डोर टू डोर कैंपेन जो कि पिछले कुछ सालों से किया जा रहा है वो बहुत ही ज्यादा कारगर साबित हुआ है students के ड्रॉप आउट्स को कम करने के चलते। और इसके अलावा mumbai की प्राजा फाउंडेशन जो लगातार Student Drop Outs की प्रॉब्लम को लेकर संज्ञान करती रही है, उसका भी महत्वपूर्ण योगदान बताया जाता है। और साथ ही ये क्या इशारा है कि bmc के स्कूल में शिक्षा का स्तर भी पहले से बहुत बेहतर हो गया है। और इसके साथ ही जहां ये कहा जाता है कि अच्छी शिक्षा देश के बुनियादी ढांचे को मजबूत रखने में बहुत बड़ा योगदान देती है, तो ऐसे में उम्मीद ये की जाती है कि आने वाले दिनों में खास तौर से सरकारी स्कूलों की शिक्षा का और स्तर बेहतर होगा और साथ ही Student Drop Outs को लेकर ऐसी मुहिम चलती रहेंगी ताकि हर बच्चा हो शिक्षित तो देश बनेगा विकसित। ये थी the true Hunt channel की रिपोर्ट और ऐसी खबरें देखने के लिए जुड़े रहिए the true Hunt से।